नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। Delhi विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी ने तो अपनी जीत दर्ज की है, लेकिन ये भी बता दें आपको कि जहां आम आदमी पार्टी ने अपने काम को लेकर ही मुद्दे बनाए और दिल्ली प्रचार में वो सिर्फ अपने काम के बलबूते पर जनता का दिल जीतना चाहती थी, लेकिन अब इतने दिनों बाद जाकर शाहीन बाग पर आम आदमी पार्टी ने चुप्पी तोड़ी है और चुप्पी तोड़कर क्या कुछ बोला है हम आपको बताएंगे। और उससे पहले ये भी बता दें कि नागरिकता संशोधन कानून को लेकर शाहीन बाग पर महिलाएं अभी भी धरने पर बैठी हैं। supreme court का फैसला भी सामने आया था और कहा गया था कि आप ऐसे पब्लिक में धरने पर नहीं बैठ सकते, आपको धरना हटाना पड़ेगा। अगर आप धरना नहीं हटाएंगे कि तो तमाम लोग आपके तर्ज पर वो भी पब्लिक में ऐसे धरने पर बैठेंगे जो सही नहीं है और ऐसे में ट्रैफिक को भी परेशानी होगी, आने जाने वाले लोगों को परेशानी होगी। तो इसको देखते हुए supreme court ने यह फैसला लिया था कि शाहीन बाग का धरना हटाया जाएगा, लेकिन वहां पर महिलाओं का हौसला टूटा नहीं, वो अभी भी धरने पर है, दो महीना होने को है और वहां का धरना अभी भी हटा नहीं है। वहीं शाहीन बाग पर धरने पर महिलाएं बैठी हैं और अपने हौसले और हिम्मत को दिखाती हुई नजर आ रही हैं। और वहीं आपको ये बता दें कि राजेंद्र नगर से जो सीट पर चुनाव लड़ रहे थे राघव चड्ढा, जिन्हें लेकर काफी सुर्खियां भी बटोरी जा रही थी, यंग है और उनको लेकर कई मजाकिया तौर पे ये भी कहा जा रहा था कि जब से चुनावी मैदान में उतरे हैं तभी शादी के प्रपोजल उनके पास बहुत आ रहे हैं। तो एक ये मुद्दा था। अब राघव चड्ढा का जो चेहरा है वो ज्यादा ऊपर दिखाई दे रहा है। कारण कुछ भी हो, लड़कियों का कारण बता लीजिए या चुनावी मैदान में उतरे हैं इसका कारण बता लीजिए, लेकिन राघव चड्ढा अभी दिखाई दे रहे हैं। और जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी को हराया है राजेंद्र नगर से आम आदमी पार्टी के राघव चड्ढा ने, तो एक तरह से इसलिए भी उनका चेहरा सामने आ रहा है। उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के एक अ, हराते हुए यहाँ पर अपने आप को साबित किया है कि एक बार फिर से विकास की जीत होती है। तो इसी को लेकर जब शाहीन बाग के मुद्दे पर उनसे चर्चा की गई, उनसे पूछा गया कि शाहीन बाग को लेकर अभी तक आपने क्यों कुछ नहीं बोला और शाहीन बाग क्यों नहीं गए, तो उन्होंने कहा कि मनीष सिसोदिया गए तो थे और ऐसे में शाहीन बाग के धरने को लेकर जो भी मामला है और जो भी परेशानियां चल रही हैं वो केंद्र सरकार के अधीन आता है। अगर पुलिस प्रशासन उनके हाथों है, जब भी कुछ होता है, जब उनका नाम आता है, या पुलिस प्रशासन को लेकर खुद केंद्र सरकार अपने अधीन बताती है, तो जिम्मेदारी भी उनकी बनती है कि वो ही इस धरने को लेकर कुछ सोचें, क्योंकि यहाँ पर ना तो पुलिस आम आदमी पार्टी के अंदर है और ना ही उनके इशारों पर काम करती है। तो ऐसे में राघव चड्ढा ने यह भी बोला कि हमें धरने से कोई परेशानी नहीं है, क्योंकि सब लोकतंत्र को बचाने की अपनी मुहिम चला रहे हैं और एक तरीके से नागरिकता संशोधन कानून के विरोध में तमाम जनता है, आम आदमी पार्टी भी है और उसी की जीत भी हुई है। और यहाँ पर ये जीत नागरिकता संशोधन कानून की नहीं, उन shaheen bagh की है जिन्होंने अपनी आवाज़ बुलंद की है सरकार के खिलाफ और उन तानाशाही नीतियों के खिलाफ जो हिटलर के रूप में पीएम नरेंद्र मोदी लेकर आए थे और अमित शाह लेकर आए थे। तो एक तरीके से राघव चड्ढा ने ये साफ तो कर दिया है कि वो भी shaheen bagh के समर्थन में है और वो उस धरने को लेकर, हटाने को लेकर अभी कुछ ऐसा नहीं सोचते हैं, इसलिए उन्होंने सारा बिल केंद्र सरकार के ऊपर फाड़ दिया और कहा कि वो उनके ऊपर है कि वो क्या करते हैं और क्या नहीं करते हैं। और ऐसे में राघव चड्ढा ने आरपी सिंह है भारतीय जनता पार्टी को, उनको हराया था राजेंद्र नगर सीट से। अब ऐसे में नागरिकता संशोधन कानून के मुद्दे पर आम आदमी पार्टी के राघव चड्ढा ने बोला है, केजरीवाल भी बोल चुके हैं। अब ऐसे में shaheen bagh के धरने को लेकर केंद्र सरकार के ऊपर उन्होंने पूरा का पूरा मामला सौंप दिया है। अब ऐसे में आपका क्या कहना है राघव चड्ढा के इस बयान को लेकर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मुझे दीजिए इजाजत और ऐसी बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए SPN9 news.